Hello friends, welcome to Knowledge Hub. दोस्तों, आज हम जानेंगे अमरूद के कुछ घरेलू फ़ायदों के बारे में। तो शुरू करते हैं। सर्दी जुकाम होने पर अमरूद का उपयोग। जुकाम होने पर एक अमरूद बिना बीज के खाकर एक गिलास पानी पी लें। दिन में ऐसा तीन बार करें। पानी पीते समय नाक से सांस न लें और न छोड़ें। नाक बंद करके पानी पिएं और मुंह से ही सांस बाहर फेंकें। इससे नाक बहने लगेगा। नाक बहना शुरू होते ही अमरूद खाना बंद कर दें। एक दो दिन में जुकाम खूब जड़ जाए तब रात को सोते समय 50 ग्राम गुड़ खाकर बिना पानी पिए सिर्फ कुल्ला करके सो जाएं। जुकाम ठीक हो जाएगा। मलेरिया में अमरूद काफ़ी लाभ करता है। मलेरिया के रोगी को अमरूद खिलाना चाहिए। तीन चार दिन से आने वाले मलेरिया में नित्य अमरूद खाएं। अमरूद नियमित खाते रहने से हड्डियां मजबूत बनती है तथा मजबूत रहती है। पतझड़ के दिनों में पीले होकर गिरने वाले अमरूद के पत्ते धोकर छाया में सुखाकर इन्हें कूट लें। इसकी दो चम्मच एक गिलास पानी में डालकर अच्छी तरह उबालें। उबालते उबालते आधा पानी रहने पर इसे छानकर नित्य एक बार पिएं। इससे मधुमेह में काफ़ी लाभ होगा। अमरूद के हरे पत्तों को पीसकर जहां जोड़ों पर गठिया बाई की सूजन हो लेप करें। इससे गठिया बाई में काफ़ी सुधार होगा। रक्त विकार हो गया हो, खुजली हो तो चार सप्ताह तक नित्य दोपहर में एक पाव अमरूद खाएं। इससे पेट साफ होगा, बढ़ी हुई गर्मी दूर होगी, रक्त साफ होगा और फोड़े, फुंसी, खुजली आदि रोग ठीक होंगे। अमरूद खाने से आंतों में तरावट आती है और कब्ज दूर होती है। इसे भोजन से पहले खाना चाहिए क्योंकि भोजन के बाद खाने से यह कब्ज करता है। कब्ज वालों को नाश्ते में अमरूद लेना चाहिए। पुरानी कब्ज के रोगियों को प्रातः शाम अमरूद खाना चाहिए। इससे दस्त साफ आएगा, अजीर्ण और गैस दूर होगी, भूख लगेगी। अमरूद पर सेंधा नमक डालकर खाने से पाचन शक्ति बढ़ती है। 250 ग्राम अमरूद खाकर ऊपर से गर्म दूध पीने से भी कब्ज दूर हो जाती है। पेट दर्द में अमरूद की कोमल पत्तियां पीसकर पानी में मिलाकर पीने से आराम होता है। अपच, अग्निमांद और आफरा के लिए अमरूद उत्तम औषधि है। इन रोग वालों को 250 ग्राम अमरूद खाना खाने के बाद खाना चाहिए। अन्य लोगों को खाने से पहले खाना चाहिए। Okay friends, thanks for watching this video.